दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मटका बॉलीवुड यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले।
दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको अभिनेता जितेंद्र की 31 जुलाई उन्नीस सौ सतासी में रिलीज हुई फिल्म खुदगर्ज और धर्मेन्द्र की 27 मार्च उन्नीस सौ सतासी में रिलीज हुई फ़िल्म हुकूमत के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं खुदगर्ज़ फ़िल्म के बारे में। दोस्तों अगर हम खुदगर्ज़ फ़िल्म की बात करें तो ये फ़िल्म उन्नीस सौ सतासी में रिलीज़ हुई थी और ये एक Hindi drama musical family film थी। इस फिल्म को राकेश रोशन ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में जितेंद्र, शत्रुघ्न सिन्हा, अमृता सिंह और गोविंदा थे। अगर हम इस फिल्म के total world wide box office collection की बात करें तो 10 करोड़ रुपए था। इस फिल्म ने इंडिया में तकरीबन 5 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और खुदगर्ज़ फ़िल्म को बनाने में ढाई करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये फिल्म हिट साबित हुई थी। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं हुकूमत फिल्म के बारे में। दोस्तों अगर हम हुकूमत फिल्म की बात करें तो ये फिल्म भी उन्नीस सौ सतासी में रिलीज़ हुई थी और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म को अनिल शर्मा ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में धर्मेन्द्र, रति अग्निहोत्री, शम्मी कपूर और प्रेम चोपड़ा थे। अगर हम इस फिल्म के total world wide box office collection की बात करें तो 11 करोड़ रुपए था। इस फिल्म ने इंडिया में तकरीबन साढ़े पाँच करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और हुकूमत फिल्म को बनाने में तीन करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये भी एक हिट फिल्म साबित हुई थी। तो दोस्तों आपको इन दोनों फिल्मों में कौन सी फिल्म ज़्यादा पसंद आई थी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.